नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है ईच के इस प्लेटफॉर्म पर। और आज मैं आपके सामने कुछ तीन कविताएँ लेकर आया हूँ। छतरपुर के बहुत ही बड़े वरिष्ठ साहित्यकार, वरिष्ठ कवि श्री राम शरण शरण जी की कुछ कविताएँ। उन कविताओं को आप सुनेंगे तो मंत्रमुग्ध हो जाएँगे। छोटी छोटी कविताएँ हैं, लेकिन आपको बहुत ही अधिक आनंद से ओतप्रोत कर देंगी। तो पहले मैं पढ़ता हूँ सबसे पहले उनकी पहली कविता, क्षितिज की एक बूंद। ये जो नदी है, ये जो नदी है, ये जो नाला है, समुद्र है, वन्य जीव हैं, वो जो हैं, जो होने वाला है, सब में विद्यमान है। ये जो नदी है, ये जो नाला है, समुद्र है, वन्य जीव हैं, वो जो है, जो होने वाला है, सब में विद्यमान है क्षितिज की एक बूंद। सब में विद्यमान है क्षितिज की एक बूंद। अब मैं आपके सामने उनकी दूसरी कविता पढ़ता हूँ, सहा जाए। आहा, तुमने इतना क्यों सहा? आहा, तुमने इतना क्यों सहा? मैंने कहा, जब राजा धूर्त व कायर हो, जो सुनकर भी अनसुना कर दे या अनजान बनने का ढोंग करे। मैंने कहा, जब राजा धूर्त या कायर हो, जो सुनकर भी अनसुना कर दे या अनजान बनने का ढोंग करे और अनैतिक, अनीति एवं स्वार्थ सिद्धि का कार्य करे, तो समझदारी यही है, चुप रहा जाए, सहा जाए। तो समझदारी यही है कि चुप रहा जाए और सहा जाए। और अब मैं आपके सामने उनकी तीसरी कविता का वाचन करता हूँ, जिसका शीर्षक है तलाश। मुझे तलाश है उस शख्स की, मुझे तलाश है उस शख्स की जो हो एक संपूर्ण मानव। मुझे तलाश है उस शख्स की जो हो एक संपूर्ण मानव, सिर्फ मानव जिसका उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ कल्याण हो, सिर्फ मानव जिसका उद्देश्य सिर्फ और सिर्फ कल्याण हो, जो बनाए आपसी प्यार, जो बनाए आपसी प्यार, दुलार और सत्कार, जो बनाए आपसी प्यार, दुलार और सत्कार का समुच्चय संपूर्ण वाग्मय में, तम विलुप्त हो जाए जिसके उजियारे से, तम विलुप्त हो जाए जिसके उजियारे से, खिलखिला जाए जहां, खिलखिला जाए जहां जिसके मुस्काने से। जो आपस की, जो आपस की खाई को पाट दे, विकास से दुर्दिन को छाट दे, मुझे तलाश है उस शख्स की, मुझे तलाश है उस शख्स की।